मैडम, BSUP योजना को लेकर के बिल्डिंग क्रमांक छः के लिए राज्य सरकार ने स्टे दिया था, आज की क्या स्थिति है वहाँ पर?
बिल्डिंग क्रमांक छः BSUP योजना के अंतर्गत जो भी घर है वो सदनिका है, उसके ऊपर राज्य शासन ने स्टे दिया था। मगर आज अच्छी बात है कि वो स्टे को पीछे लिया गया है और वहाँ पे अभी रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया शुरू होने वाली है।
मैडम, ऐसा शिवसेना के एमएलए प्रताप सरनाईक ने आरोप लगाया था कि वहाँ पर करीब 20 से 25 लोग हैं जिनका नाम उस सूची में नहीं बैठता है और वो बोगस लोग हैं। क्या उस पूरे मामले की जांच हुई, उनके आरोपों में क्या साबित हुआ?
माननीय आमदार प्रताप सरनाईक जी ने वहाँ के लाभार्थी बोगस है करके स्थगिति देने के लिए शासन को पत्र लिखा था, मगर शासन को पत्र उन्होंने अगस्त महीने में लिखा था, अभी जनवरी महीना शुरू हो गया है। इसके दरमियान प्रशासन ने अहवाल शासन के पास भेजा था और उस पर अहवाल को जांच पड़ताल करके ही शासन ने निर्णय दिया है कि जितने भी नियमानुसार लाभार्थी है उनको रजिस्ट्रेशन करना, उनकी कार्रवाई चालू करें।
क्या प्रताप सरनाईक ने सरकार की दिशा भूल की है क्या?
अभी इसका जवाब वो ही दे सकते हैं, क्योंकि प्रताप सरनाईक जी ने प्रशासन के ऊपर ये दूसरा आरोप लगाया है कि वहाँ के लाभ, पहले तो उन्होंने नल कनेक्शन के बारे में भी आरोप लगाया था, जो कि पंद्रह हज़ार नल कनेक्शन जो है मीरा भाईंदर क्षेत्र में इनलीगल है। मगर जब महासभा शुरू थी उसमें महासभा में प्रशासन को पूछा गया कि ये नल कनेक्शन कितने मीरा भाईंदर क्षेत्र में है, तो प्रशासन ने जवाब दिया कि केवल पचहत्तर के से भी कम कनेक्शन इनलीगल हो सकते हैं। और दूसरा आरोप ये था सरनाईक साहब का कि जितने भी बोगस लाभार्थी है BSUP योजना के अंतर्गत उस पर स्टे होना चाहिए। तो इमारत क्रमांक छः का जब लॉटरी हुई उस समय पे ये स्टे की ऑर्डर आई थी, उसके लिए जितने भी हमारे BSUP के लाभार्थी है वो वंचित हुए थे रजिस्ट्रेशन करने के प्रक्रिया से। तो उसमें ये दूसरा आरोप था जो बोगस है, तो ये आरोप भी शासन ने, ये निर्णय शासन ने दिया हुआ है। तो इसमें उन्होंने स्पष्ट रूप से लिखा है कि प्रशासन ने दिया हुआ अहवाल वो सही है और उसके ऊपर अभी कार्रवाई होने वाली है।
मैडम, स्टे लगवाया भी था प्रताप सरनाईक ने और स्टे उठवाया भी प्रताप सरनाईक ने, क्या कहेंगे आप?
अभी इसका जवाब वो ही दे सकते हैं कि स्टे भी उन्होंने ही लगवाया और शासन ने उनके स्टे को उठवा दिया है। तो इसका जवाब माननीय आमदार साहब दे सकते हैं सकते हैं। मगर मेरी सभी को विनती है कि देखिए, यहाँ के जितने भी लोग लाभार्थी हैं वो गरीब है, गए कितने सालों से वो अपने घर के लिए लड़ रहे हैं। तो मैं उनसे विनती करूँगी कि ऐसी प्रकार की स्थगिति न दिया जाए। जो भी बोगस लाभार्थी आपको दिखाई देते हैं या कोई भी ऐसे प्रशासन की तरफ से कोई भी झूठा काम हो रहा है ऐसे दिखाई देता है, तो उसके ऊपर अच्छे से मतलब जांच कीजिए और उसके ऊपर फिर बाद में निर्णय लीजिए, ना कि सभी लाभार्थियों के खिलाफ आप ऐसी प्रकार की स्थगिति लाएंगे तो ये BSUP योजना आखिर में नहीं होगी और जो लाभार्थी है, खरे हकदार है, वो वंचित रहेंगे। तो ऐसी कार्रवाई इसके आगे नहीं होनी चाहिए, ऐसे ऐसे मेरा कहना है।
मैडम, एक आखिरी सवाल ये है कि जिस हिसाब से स्थगिति उठाई गई और जिन 25 लोगों का नाम लिया गया था कि ये बोगस है, तो स्थगिति उठाने के बाद ये स्पष्ट होता है कि ये बोगस लाभार्थी नहीं है। क्या आप मानते हो 25 लोग BSUP योजना के हकदार है?
माननीय आमदार सरनाईक साहब ने जब ये पत्र लिखा कि ये 25 लोग उसके लाभार्थी नहीं है, तो मैंने प्रशासन के संबंधित विभाग के अधिकारियों को यहाँ पे बुलाया था। उनसे ये मैंने प्रश्न किया था कि ये लाभार्थी बोगस है क्या, तो उन्होंने मुझे ऐसा जवाब दिया कि ये लाभार्थी उस BSUP योजना के लाभार्थी है, मगर छः नंबर बिल्डिंग के केवल उसमें आठ लाभार्थी है जो कि उसके हकदार है, वो भी बोगस नहीं है, ऐसे उन्होंने मुझे जवाब दिया है। तो ऐसे प्रकार के मतलब किसी भी कोई भी को कहेगा कि ये बोगस है तो उससे वो लाभार्थी जो खरा लाभार्थी होगा वो भी वंचित रहेगा। तो आरोप करने से पहले उसकी जांच होनी चाहिए, सही हकीकत क्या है उसमें जाना चाहिए, ना कि केवल आरोप करना चाहिए। तो इसे आरोप में क्या होता है कि जो भी सच्चे लाभार्थी है वो भी वंचित रहेंगे। तो मेरा यही कहना है कि ये BSUP योजना बहुत दिनों से रखी हुई है, लोग घर के लिए तरस रहे हैं, उनका हक उनको मिलना चाहिए। तो सभी आमदार खासदार या जो भी हमारे पालक मंत्री हैं वो सभी ने मेहनत उसमें सहयोग देना चाहिए। और मैं धन्यवाद दूंगी पालक मंत्री जी को, उन्होंने सही न्याय किया है और शासन की तरफ से उन्होंने जो भी निर्णय दिया है वो उनका निर्णय अभिनंदन के पात्र है।